सब्सक्राइब बहुत सारे कैंडिडेट्स का यह कहरा था कि सर इंडियन ओयल में जो आइउस यह की रिकूरूमेंट है रिफाइनर पाइप लाइन डिवीजन में उसमें प्रिविएस यह प्रोइड करती है देखिए एक चीज में बहुत क्लियर करना चाहूंगा कि प्रिवि ऐसे से कोशन आयोए थे तो यह पीडिएफ दोस्तों हमसे शेर की है प्रशांक जादो ने और उनके कुछ साथियों ने तो पहले सबसे प्रहे तो उनको बहुत-बहुत धन्यवाद आप सभी लोगों को बहुत-बहुत धन्यवाद क्योंकि इतनी अच्छी जो पीडिएफ यह बेसिकली जो प्रीवेस एर पी पेपर हाई उसका यह पार्ट फस्ट है नेक्स्ट वीडियो में हम पार्ट सेकेंड आप सभी लोगों के साथ डिसकस करेंगे तो उस वीडियो को भी हम डिसकस करेंगे और दोनों पीडियो दोस्तों आपको मिल जाएगी हमारे अफिशियल एप इलेक्ट्रिकल डोज में ठीक है जो हमारा ओफिशियल एप है इलेक्ट्रिकल डोज जिसका लिंक वीडियो को रिश्यूशन बॉक्स में दिया हुआ है उसमें पीडियेफ मिल जाएगी जब आयोसील जईए की टेस्ट रीज आप जोईन करोगे तो उसमें य गंटे का पेपर कोई भी नीगेटी मार्किंग नहीं 75 कोशन टेक्निकल के हैं 15 कोशन निमेरिकल एबिल्टी जिसमें 5 कोशन रिजनिंग 5 कोशन मैद 5 कोशन इंग्रिज और 10 कोशन जनल आवेरनस के रहते हैं तो एस पर डिजाइन है उसे जोईन करने के लिए वीडियो डि पत्यारी करें यह करें होंगे लिन्यर के लिनर के सारे को टिक उनलाेइनर की सारे कोशन निमेरिकल को अपिज़ घंग रिजकर करें तो इसल क्निक होथी है ओम पर बेज होती है फ्यूज की रेटिंग जो है दो सो एंपियर में होती है टाइम बेज जन्रेटर जो होता है वह बिसिकली एक उक्सलेटर होता है और फुलफा मॉल्डट के सर्किट ब्रेकर होता है ठीक है तो थर्मो कपल जो है एलेक्ट्रिकल एंजरी का सोर्स नहीं होता है यह ऑप्शन के साब से आपको टैकल करना था नेस्ट कोशन है विच इस दा में परपर उफ यूजिंग स्टार इन डीची मोटर तो डीची मोटर में स्टार का में परपर क्या है तो लिमिटाइज यूड़ीव अफ करेंट इन इस्टार्टिंग के लावा कुछ टाइम से टाइम का डिले रहता है क्योंकि जो हमारी मोटर होती है वह स्पेसिफिक के लिए दिजाइन होती है उसरा करेंट लेगा तो हमारी जो मोटर है वो का टीले देते हैं तक एकर इतनी सेकंड करेंट हाई भी रहे तब ही कोई दिक्कत ना हो जैसे इसके बाद हमारा मोटर जो है कम करेंट रो करना लागेगा नेक्स्कूर्शन इन इन ट्रांस्वारर इन फ्रांवर्मर इन प्रामरी इस छीज एंडे इस रहे ऊता है इन प्रावर्टलिद का इन सब्सक्राइब शीज लॉड लॉड लागइग नेचर जरके हो थे मोस्ट पॉबडली जितने लोड उते हैं वो सारे लागइग नेचर के ही होते हैं दा फिलिंग पावर्ड सिरीका इनके साफ चाहर सी फ्यूज में जो सिरीका फिल होता है इस मेंली फुलफिल्ट अपरपर आर्क वेंच को आपके आर्क को क्वेंच करने के लिए होता है लोगर वैल्यू ऑफ रजिस्टर इन जो मेंदर करते डिकलिविंट डबल प जो है सबसे हाइली रिलाइबल एफिशेंट होता है तो लो मेल्टिंग पॉइंट और हाई रेजिस्टर रेजिस्टिविटी जो है यह फ्यूज की बहुत आइडियल क्वालिटी होती है तो ऐसे मेंटरिल की क्वालिटी आपको बतानी जो अच्छा एलेक्ट्रमागनेट तो हाई परमिल्टी और लो रिटेंटिविटी का जो मेंट होता है वह बड़ा अच्छा क्वालिटी का होता है तो इससे आप इनरजी निकाल देंगे 360 किलोट इसका आंसर है तो आप उस को नोट करके रखेंए और अपना स्वेशन ले लिजे क्योंकि आंसर अपको दिया हुआ तो इन टाइप उस्ट्रूमेंट आपका जो इनरजी मीटर होता है वह एक्सपोज इंपोस होती है रेजडूल मैंटेज़िए जनरेटर से आपका मेगर से चेक करते हैं विज वन आप फॉलोइंग विज आपका अमेरिका वागराम होने लगा तो इससे आप देख लीजेगा तो लेकिन एज पर जो पॉशन होगा आंसर मतलब ऑप्शन के साफ से 400 के भी बेस्ट ऑप्शन था उस टाइम दा इंसुलेटर यूजट इंड ऑफ ओवरेड ट्रास्विशन तो इस ट्रेंट इंड पर यूज कियाता है दा सूल परपोस गया वायर इन ट्रास्विशन लाइन तो सपोर्ट द पू इस मेंली यूज़ फर पावर फैक्टर इंप्रोवमेंट सब्सक्राइब किया जाता है रिपल फैक्टर ओफ एन हाफ वेवर्टिफायर तो यह आप जानते है वन पॉइंट टूवन होता है रिपल फैक्टर डिफाइस प्योर्टी ओफ आउट्पूट नेस्ट कोशन है द अगर आपके अप्शन में नहीं दी में तो आपको आइडिल उप्शन चूज़ चूज़ करना होता है अप्शन के साथ से क्योंकि आपके आपको आइडिल उप्शन चूज़ करना होता है इसमें आपको बेसिकली क्या है कि आपको रेंज बतानी है मीटर कि अगर आपको 5-10 अपर मेजर करना है तो आपकी रेंज किती हो नहीं चाहिए तो थोड़ा सा ज्यादा रेंज परसेंटेज लेके चलते हैं ठीक है तो यह आपको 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 10 से 15 अंपय सही था डिजाइनर है डिजानर हटो डिजाइन अडिस्टिवूशन सभी स्टैशां को अफिट पेजिए सफेड़ार के लिए यूस के या यादा है तो यहां पर आप आप दे सकते हैं कि अर्थिंग करेंट विल फ्लो टू अर्थ ठीक है नेस्ट कोशन है के वी डवलू और के वी का जो रेशियो होता है वह आपका बाउट फैक्टर होता है यह सभी लोग जानते है इनर्जी कैन बी डिफाइन तो यूवी स्कॉर्ड टी अपॉन और यह तो आप अराम से निकाल सकते हैं उसमें बहुत सारी कल्कूलेशन होती है उ प्रचाप को जो करेंट लाँ होता है प्लेशन और नॉन प्लेशन सर्किट के लिए अप्लिकेबल होता है वी चुना था फॉल्विंड फॉल्विंड पोल इस अपका इस पैन आप देख लीजेगा डिश्टल वोल्ट मीटर है है इसका इन्पूट इंपूट इंपूट इ आपका वोल्टेज और करेंट जो है सेम फेज में होता है शॉर्ट रास्मिशन आइस रिजेंबल लाइक सीरीज आरल बिल्कूर क्योंकि इसमें कैपसिटर का इफेक्ट हम इग्नोर करके चलते हैं नेक्स कोशन है इलेक्टरिक बल्ब इस ऑपरेटेड बाई सही बात है कि आप डीची एसी वेटरी किसे सिपी भी शकर सकते हो इफ दा वोल्टेज इन कारवन फिलामेंट नाइम इंक्रीचेन इस की नंबर आफ साइकल पर सेकंड आपका अप्रेश्टी ब्रीचे इक विल ह तिये चैने तुर्ण टरवएं इस वी प्यसिविश किया है, इसी लिए आपको क्या इसमेंä इसिद्च होगी स्भीनाइं होगी आपको अपना नंबर ज़्यादा लाना होगा आपको एसा रहना होगा कि आप ज्यादा मतलब डलत ना करें आपको अपना नंबर के पाने की कोशन को करेक्ट आने की के अपको शुधार नियोर्गी य यह लिगो से कहना हो कि आपको प्राक्टिस बहुत अच्छा हो गा delicious कुछ आप इसे देखें पर एक इमेजनरी वैल्य ले लिजेगा और दोनों को करेट कर लिजेगा ठीक है आपको खुद पतर जाये कि रिजल्टेंट क्या है अर्थ रजिस्टेंस इन एक सर्कृट शुट बी आज मिनमम एस पॉसिबल सही बात है इसे में पर्पर अवर्थ इस तो प्रोटेक्ट अपर्स न बोथ लेमिनेशन इस यूज इन इसी मसीन तो रिदूस देडी करेंट लॉस ठीक है इन विज मेंटर देड्वेल्य वोल्टेशन इस मोर्दन एक्चुल ठीक है तो इमफ में ट्रास्मिशन फ्रिक्वेंसी जो है इ इलेक्रिक होता है जो मैटेरियत होता है कैपेसिटर्स के बीच उसे हम डाइलेक्रिक मैटेल करते हैं वेन टू जन्परेटर्स आर रुनिंग इन प्यार्लर विच्वन अधा फैक्टर इस नॉट डिजराइबल करेंट इन बोथ मस्ट भी सेम दा क्रॉस आर्म यूज इन ओ किसी एंगल पर देना रहाता है next question है if we are using star delta starter at the starting period motor is running in start and usual in start but but for normal operator motor is shifting to delta the problem is यहाँ पर आप दे सकते हैं option star starter delta starter time circuit and contactor coil इजे आप एक बार देख लीजेगा next question है if in an induction motor the stator slot are made not equal to rotor slot then what will not happen starting torque will increase ठीक है यह happen नहीं होगा if a induction motor is running at 1500 rpm and at no load and full load speed 600 rpm to find the relative speed आपको rotor flux और इससे रोटेज और वोल्टेज दिया हुआ है तो आप इससे निकाल सकते है फॉर्मूले से आपका वोल्टेज और वोल्टेज दिया हुआ है तो आप इससे रेजिटन P is equal to V square by R से निकाल सकते हैं जिसका भी रिलीश रहे वो आप करेट option हो जाएगा ठीक है चलिए next question है इन चर्केट जिन टायोड ए अपका आपका अप्शन दिया हुआ है यह मैंने बोलना था कि जितनी नोट डाउन करके खोशे अप्शन टायोड फिल्ड वाला होता है जो आपका स्केंडर दिस्ट्यबशन में होता है as per IE rule which have to be placed by drawn in system the width and the depth to be provided for a particular voltage range must be lie between 3.3 kv say 11 kv where depth must be 0.9 meter and width of 0.75 the circuit component is given by 3 plus j4 the impedance of the circuit is given by two components of the circuit in series combination they must have the same value of current in a circuit circuit have no have number of branches 7 है तो number of nodes 4 है तो आपको loops बताना है तो L is equal to B minus 1 plus 1 से आप निकाल सकते है if an inductor is connected in series with the diode what will be the conduction time of diode तो या greater than pi less than pi utter pi यह आप देख लिजेगा वेन two generators are connected in parallel then the load division in this operation में भी तो external characteristics पर डिपेंड करेगा यह सारे option लिखे हुए देखे अब आपका ब्रेज रेक्टिफार से रेटेर एक कोशन है ठीक है और यहां पर capacitor से रेटेर एक कोशन है बहुत आचान असान कोशन है इससे आप देख लीजेगा देखेंगे का चार्जिंग वाली करेंट जो फार्मूला लगता है उसे आप लगा के इसे निकाल सकते टूटल 85 कोशन दोस्तों हमने फटा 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 आपको रैपिड तरीके से उता दिया देखेंगे अगर हम पर सॉलूशन पर हमने फोकस इसलिए नहीं किया क्योंकि हम एक क्योंकि तो टाइम आपका जाएगा उसे अच्छा है कि आप सेल्फ स्टेडी आप करो और अपनी तैयारी को और मजबूत बनाओं तो नेक्स्ट पार्टी जो होगा वह भी आपका प्रीवेस एर पेपर ही बेस्ट होगा इसका भी पीडिए और उसका पीडिए दोनों आपको हमारे आप जाएगा उसे आप जॉइन कर सकते हैं जिसका लिंक वीडियो को रिस्क्रेशन बॉक्स में है बहुत से नॉमिनल चार्जेस है जो आप मतलब लाइफ में कभी कंसीडर ही नहीं करतो 75 रूपीज के आस पास है तो उसे आप जॉइन कर सकते हो और प्रैक्टिस कर सकते हो वीडियो को रिश्क्रेशन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा चले दूस्तों आचके वीडियो बसेतना है थैंक्स वाचिंग डिस यूडियो स्यूने